लीग 2018 की शुरुवात में बचे हैं बस कुछ चन्द दिन और बहुत सारे लोगों को इंतजार है IPL 2018 की ओपनिंग सेरेमनी का आज इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि कब कहा कैसे ये ओपनिंग सेरेमनी होने वाली है कौन कौन इस ओपनिंग सेरेमनी में परफॉर्म करने वाला है मतब सब कुछ IPL 2018 की ओपनिंग सेरेमनी से जड़ा हुआ सबसे पहले दोस्तों बात करते हैं डेट की तो पहले ये ओपनिंग सेरेमनी होने वाली ती 6 अपरेल को लेकिन क्योंकि कमिटी ओफ एडवाईजर ने इसमें इंटरवीन किया और अब ये ओपनिंग सेरेमनी दोस्तों बजट कट डाउन करका 7 अपरेल 2018 को होने वाली है अब दोस्तों बात करते हैं इसके वेन्यू की तो पहले ये NSCI डोम में होने वाली थी लेकिन अब जो ओपनिंग सेरेमनी होगी वो वान खेड़े स्टेडियम में ही होने वाली है इसके बजट की बात करें तो दोस्तों पहले इसका बजट 50 करोड रुपे रखा गया था लेकिन अब ओपनिंग सेरेमनी का बजट 20 करोड रुपे घटा कर सिर्फ 30 करोड रुपे ही रहने वाला है लेकिन सबसे महतपूर बात दोस्तों जो सभी लोगों ने मुझे सवाल पूछा है कि टाइमिंग क्या रहने वाली है उस ओपनिंग सेरेमनी की दरसाथ दोस्तों BCCI ये प्लाइन कर रहा है कि टाउस से 15 मिनिट पहले ओपनिंग सेरेमनी खतम हो जाए और टाउस तक जितने भी प्रॉप्स ग्राउंड पर लाए जाए वो सारे हटा लिये जाए इसलिए जो अभी तक टाइमिंग सामने आ रही है वो शाम को साड़े 5 बजे के करीब इस ओपनिंग सेरेमनी को शुरू कर दिया जाएगा शायद 6 बजे भी हो सकती है लेकिन इसकी जो एंड है वो 7 बजकर 15 मिनिट पर होने ही वाली है तो लगबग 90 मिनिट का ये जो पूर की रिकॉर्डेट रहने वाली है सबसे महत्मूर सवाल जो यहाँ पर दोस्तों पूछा गया और बहुत दिनों सर इस पर चर्चा भी चल रही है कि आखिर कौन-कौन इस पूरी ओपनिंग सरेमनी में परफॉर्म करने वाला और क्या हॉलिवुड का कोई आर्टिस्ट रहने वाली है इंडियन आर्टिस्ट की बात करें दोस्तों तो रनवीर सिंग परिनिती चोपला वरुन दवन जैकलिन फर्नाडनिस और मीका सिंग इन पांच लोगों के प्रारंभिक नाम अभी तक सामने आ रहा है हाला कि इसमें फेर बदल हो सकते हैं लेकिन इन में से ही कोई न 2018 की ओपनिंग सरमनी में देखने को नहीं मिलने वाला है तो दोस्तों ये तो थे वो सभी लोगों के नाम सारी जानकारी आइपल 2018 की ओपनिंग सरमनी से जुड़ी हुई इसी तरह की और खबर लगतार पाते रहिए चैनल को सब्सक्राइब करकर बैल आइकन को जरूर दबा कर्कूँ सरमनी scientist की ओपना को सब्सक्राइब कर्णे ववगों कर्क पाते हैं